नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्त, इस वक्त का बड़ा अपडेट है चिकित्सा विभाग राजस्थान। इकतीस हजार पदों पर भर्तियाँ होंगी। जी हाँ दोस्तों, इसमें नई और पुरानी दोनों ही भर्तियाँ शामिल हैं और इस खबर पर बात करना चाहेंगे और इस खबर को देख करके ये मान सकते हैं कुछ लोगों के लिए ये सकारात्मक वे में आप लोग ले सकते हैं, लेकिन हमारा विश्लेषण जो है इससे इतर है, क्योंकि मीडिया में जो खबरें आती हैं या समाचारों में जो चीज़ें आती हैं उनको कई कई महीने बीत जाते हैं और उसके बावजूद भी काम नहीं होता है। लेकिन मैं पूरी डिटेल से आप लोगों को चीज़ें बताने वाला हूं, साथ में जो नई भर्तियां हैं उनके बारे में भी बात बताने वाले हैं। एक तरीके से कहें तो गोल गोल खबर भी आप लोग इसे कह सकते हैं। सबसे पहली खबर फर्स्ट इंडिया न्यूज़ की आप लोगों ने देख ली होगी, एक डेढ़ घंटे पहले की खबर है। मैं ड्यूटी पर था तो अब समय मिला वीडियो बनाने के लिए, तो आप लोगों के लिए खबर लेकर आया हूं। चिकित्सा में इकतीस हजार से अधिक पदों पर होंगी भर्तियां, ये पहली टैगलाइन है। चिकित्सा मंत्री गजेंद्र खींवसर की फर्स्ट इंडिया से खास बातचीत। खींवसर बोले, विभाग में करीब इक्कीस हजार के आसपास प्रक्रियाधीन है भर्तियां। इक्कीस हजार कौन सी हैं आप लोगों की? आठ कैडर की, लगभग इक्कीस हजार, बीस हजार पाँच सौ छियालीस तो इनकी एक्चुअल संख्या है, लेकिन इक्कीस हजार अकॉर्डिंग टू मीडिया मान सकते हैं इक्कीस हजार, ठीक है। अब दोस्तों इस खबर में देखिएगा आप लोग, इक्कीस हजार के आसपास तो भर्तियां प्रक्रियाधीन हैं। इन पदों के अलावा दस हजार अन्य पदों की भी ली जा रही है स्वीकृति। ये कह रहे हैं कि भाई इक्कीस हजार के अलावा दस हजार और पदों पर भी स्वीकृति ली जा रही है भर्तियों के लिए। भर्तियों में जितनी भी लीगल दिक्कतें थीं वो सुलझा ली गई हैं। कैडरवार नियुक्ति की प्रक्रिया जल्द शुरू की जाएगी। तो ये मीडिया के हवाले से खबर है कि जितनी भी लीगल दिक्कतें, लीगल का मतलब है कानूनी अड़चने जो थी उनको सुलझा लिया गया है। लेकिन आप लोगों को सच बताएं तो नर्सिंग ऑफिसर जो भर्ती है या अन्य जो भर्तियां हैं उनके कोर्ट केसेज का भी निपटारा नहीं किया गया है, ठीक है। लीगल तब होगा जब कोर्ट में जितने भी मैटर चल रहे हैं, जो प्रक्रियाएं चल रही हैं, जो रिट्स लगी हैं, याचिकाएं लगी हैं, उनका फाइनल निपटारा हो जाएगा, तब कानूनी अड़चने दूर होंगी, ठीक है। मीडिया में कहने को लोग कुछ भी कह दें, भले ही चिकित्सा मंत्री कह दें कि लीगल जो, जो दिक्कतें थी वो दूर कर ली गई हैं, लेकिन ये सच नहीं है। लीगल दिक्कतें हैं अभी सोलह ग्यारह का जो केस है वो है, इसके अलावा और भी सारे केसेज हैं नर्सिंग ऑफिसर भर्ती को लेकर के, उनको अभी सॉर्ट आउट करना है, उनका समाधान करना है, ठीक है। कैडरवार नियुक्ति की प्रक्रिया जल्द शुरू की जाएगी। तो कैडरवार का मतलब है आठ भर्तियां, और आठ को आप उल्टा कर दीजिए, ठीक है ना। जिस तरीके से पांच बड़ी भर्तियां आई थी शुरुआत में, उसके बाद तीन आई थी, तो पहले वो जो तीन आई थी भर्तियां डेंटल टेक्नीशियन की, ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट की और ईसीजी टेक्नीशियन की, तो सबसे पहले वो तीन भर्तियां कंप्लीट की जाएंगी और उसके बाद एक एक करके तमाम भर्तियों की नियुक्तियाँ जो है की जाएँगी। अब दोस्तों जो खबर है उसमें यह है कि दस हजार नए पदों पर स्वीकृतियाँ ली जा रही हैं। पहली बात तो यह है कि किसी के मन में एक ख्याल आ रहा हो कि भाई ये दस हजार इन्हीं भर्तियों में पद ऐड हो जाएँगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि प्रोविजनल लिस्टें आ चुकी हैं, फाइनल लिस्ट के लिए इन्होंने प्रक्रिया शुरू कर देनी है कुछ दिनों के अंदर। इसलिए इक्कीस हज़ार जो पद हैं या नर्सिंग ऑफिसर की भर्तियां या फार्मासिस्ट, ईसीजी, डेंटल, इनमें कोई पद ऐड नहीं होगा, ठीक है, इनमें कोई भी पद जो है ऐड नहीं होगा। अब ये दोस्तों दस हज़ार नई भर्तियां कौन सी हो गई फिर, ठीक है, तो मैं अपने बिहाफ पर बता रहा हूं। या तो दोस्तों ये हो सकता है कि पिछले कुछ दिन पहले मंत्री जी ने सीएचओ में पद बढ़ाए थे, एनएचएम में बढ़ाए थे, एनएम जीएनएम में, और उनकी संख्या करीब दस हज़ार हो रही थी, अंठानवे सौ के आसपास हो रही थी। तो या तो हो सकता है मंत्री जी ने ये बोला हो कि दस हज़ार की स्वीकृति दी, क्योंकि वो दस हज़ार के आसपास थी। तो पहली बात तो ये है कि उनको जोड़ करके इकतीस हज़ार हो जाते हैं, बीस हज़ार पाँच सौ छियालीस प्लस दस हज़ार, वो इकतीस हज़ार के आसपास हो गए। दूसरा यहाँ पर यह हो सकता है साथियों, जैसा कि मैं जितना पहचान पा रहा हूँ, तो एनएचएम में ये पद हो सकते हैं दस हज़ार, ठीक है, एनएचएम में हो सकते हैं पद दस हज़ार, ठीक है। परमानेंट भर्तियां देखिए अभी ये लोग करने वाले नहीं है, पहले इनको कंप्लीट करेंगे, उसके बाद परमानेंट की नई भर्ती आएंगी। तो ये जो दस हज़ार वाली है, या तो एनएचएम या फिर जो सीएचओ का पेपर तीन मार्च का जो, जो लगभग पैंतालीस सौ पदों पे है, और एनएचएम की जो एएनएम थी लगभग तीन हज़ार अट्ठावन पदों पर, या फिर जीएनएम की जो थी तेईस सौ अड़तीस पदों पर, ये हो सकता है इनकी कैलकुलेशन भी दस हज़ार आ रही है। तो जो मीडिया में खबर आई है कि टोटल इकतीस हज़ार पे होंगी, तो अगर एनएचएम की पूरी कर दी जाती है और ये बीस हज़ार पाँच सौ छियालीस ये कर दी जाती हैं तो इकतीस हज़ार हो जाते हैं, ठीक है। परमानेंट भर्तियां दस हज़ार मुझे नहीं लगता कि करेंगे इतनी जल्दी करने वाले, क्योंकि पहले इनको निपटाया जाएगा उसके बाद परमानेंट निकाली जाएगी, ठीक है। तो परमानेंट की तो बात खत्म मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। दूसरा, या फिर हो सकता है कि एनएचएम की जो भर्तियां हैं वो एक बार फिर से निकालें। आप लोगों को याद होगा दोस्तों, कुछ दिन पहले एक खबर आई थी कि एनएचएम में सत्रह हज़ार से अधिक भर्तियां होंगी। कितनी होंगी? सत्रह हज़ार से अधिक की खबर मैंने आप लोगों को बताई थी, याद होगा, ठीक है। जिसको याद हो कमेंट करिएगा कि हाँ आपने बताई थी वो खबर। तो मैंने बताया था सत्रह हज़ार पदों पर, तो हो सकता है उसमें से दस हज़ार पद ही एनएचएम के हों, ठीक है। तो अभी इस खबर के आधार पर कुछ भी कह पाना मुझे लगता है कि जल्दबाजी होगी। और रही बात आठ कैडर की नियुक्तियों की, तो ये देखिए कैडरवार नियुक्तियां की जाएंगी। ईसीजी हुआ, डेंटल हुआ, ठीक है ना, ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट हुआ, नेत्र सहायक हुआ, तो इनकी प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी बहुत जल्द। लेकिन असली कहानी तो नर्सिंग ऑफिसर में है, एएनएम में है, फार्मासिस्ट में है, लैब टेक्नीशियन है, रेडियोग्राफर है। पांच भर्तियां जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे जुड़े हुए हैं वो।
यानी कि बीस हजार बच्चे इन पांच भर्तियों में जुड़े हुए हैं। और ईसीजी, डेंटल और उनको करोगे तो 546 लोग भी उसमें नहीं हैं, ठीक है। तो बीस हजार जो अभ्यर्थी हैं, जो चयनित हैं, वो इन पांच भर्तियों में हैं। तो इनको जब पूरा करा जाए तब मानिए कि हाँ सरकार ने काम किया है। बाकी खबर जो है सकारात्मक आप लोग ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन इस खबर को देखने के बाद ये भी नहीं सोचना चाहिए कि भाई अभी 10-20 दिन में कोई उथल-पुथल हो जाएगी और नर्सिंग ऑफिसर, फार्मासिस्ट या फिर एएनएम, लैब टेक्नीशियन, रेडियोग्राफर को नियुक्ति मिल जाएगी। इस खबर को सिर्फ इतना देख सकते हैं, आप लोगों की जो भर्तियां वो सुरक्षित हैं। और दूसरी बात दोस्तों, डिटेल में मैं बात करूंगा इन भर्तियों को लेकर के, एक और वीडियो या हो सकता है आज आ जाए, हो सकता है कल आ जाए, जिसमें आप लोगों को डिटेल से बताएंगे कि किस तरीके से अब सिफू पर आप लोगों को दबाव बनाना चाहिए और किस तरीके से इन भर्तियों को चुनाव से दौरान ही पूरा किया जा सकता है, वो भी एक आइडिया आप लोगों को बताएंगे किस तरीके से पूरी ताकत के साथ हम आप लोगों के साथ खड़े हैं। तो इस खबर को शेयर कर दीजिए। और साथियों जो दस हज़ार पद हैं ना, उनके लिए मैंने बता दिया है, या तो एनएचएम की हो सकती हैं नई भर्तियां, या फिर जो स्वीकृति पिछले दिनों माननीय चिकित्सा मंत्री ने दी थी पद बढ़ाने की सीएचओ में, एएनएम, जीएनएम में, वो हो सकती है, ठीक है। क्योंकि मीडिया में ये खबर दी है कि स्वीकृतियां ली जा रही हैं, ठीक है। अगर ली जा चुकी हैं तो फिर बात खत्म, और ली जा रही हैं तो फिर एनएचएम की हो सकती हैं। परमानेंट भर्तियों के दस हज़ार के चांसेस मुझे कम लग रहे हैं, ठीक है ना, मेरे अकॉर्डिंग तो। बाकी जो भी खबर होगी एक दो दिन में, पाँच दिन में शीशे की तरह साफ कर देंगे कि क्या कुछ इस खबर का अर्थ है, दस हज़ार पद कौन से रहने वाले हैं, ठीक है साथियों। तो जो खबर आई है उस पर हमने बात की है। इस वीडियो को आप लोग जो, जो है शेयर जरूर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। और दोस्तों एक शिकायत है आप लोगों से, काफ़ी सारे लोग जो हैं यूट्यूब पर मान लो कोई भी हमारा वीडियो दस हज़ार लोगों ने देखा, ठीक है, तो उसमें से क्या होता है कि सत्तर परसेंट जो लोग हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, ठीक है। कितने लोग? सत्तर परसेंट, यानी कि दस हज़ार में से सात हज़ार लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, जो आप इन भर्तियों में चयनित हो, ठीक है ना, जो इन भर्तियों में सेलेक्टेड हैं वही लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, इसके अलावा इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो, ठीक है ना भाई। इंस्टाग्राम पर आप लोग उलूल जुलूल लोगों को भी फॉलो किए हुए हो, जिनकी रील्स आप बेहूदगी की रील्स देखते हो, लेकिन RNS Education News के इंस्टाग्राम जो पेज है उसको थोड़ा फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर फॉलोवर आपको बढ़ाने चाहिए, ठीक है ना। हमारा यही निवेदन है। बहुत सारे लोग इंस्टाग्राम चलाते हैं, लेकिन वो क्या पब्लिक चैनल है RNS Education News का, तो वहाँ पर कोई भी खबर डालते हैं, ऑडियो वीडियो डालते हैं, तो इंस्टाग्राम पे जाएंगे, देख लेंगे उस खबर को, लेकिन फॉलो नहीं करेंगे। तो उस अकाउंट को भी अब प्राइवेट कर दिया जाएगा। अगर आप लोग फॉलो नहीं करेंगे RNS Education News के इंस्टाग्राम अकाउंट को प्राइवेट कर दिया जाएगा। फिर जब आप लोग फॉलो करोगे तभी वो खबरें दिख पाएंगे आप लोगों को। तो मैं ऐसा नहीं करना चाहता, लेकिन बता रहे हैं आप लोगों को कि इंस्टा पर भी फॉलो कर लो आप लोग, नहीं तो उस RNS Education News के इंस्टा अकाउंट को प्राइवेट कर दूंगा, फिर जो फॉलो करेगा या मैं जिनको फॉलो करूंगा आरएनएस की आईडी से, उनको दिख पाएंगी, फिर खबर नहीं देख पाओगे। और हम तो फ्री में आप लोगों के लिए सारा काम करते हैं, तो थोड़ा सा इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पर ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करें, अपने आसपास के दोस्तों को बताएं RNS education news के बारे में, ठीक है। जितने भी नर्सिंग पैरामेडिकल के अभ्यर्थी हैं उन सब तक बताएं, RNS Education News को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर। मुझे दो लाख की संख्या बहुत जल्दी चाहिए साथियों, आप लोगों का प्यार सपोर्ट की ज़रूरत है। मार्च के महीने में कर दीजिए, बाईस तेईस हज़ार लोगों की कमी है तो कर दीजिए वो पूरी। दो लाख होने के बाद कुछ नया लेकर के आएंगे आप लोगों के लिए। तो दोस्तों ये खबर थी चिकित्सा विभाग भर्तियों को लेकर के। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। टेलीग्राम को फॉलो कर लो, इंस्टाग्राम को फॉलो कर लो और यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लो, यही निवेदन है आप लोगों के लिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।